नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, भारतीय सोशल मीडिया का ओजी।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और तृणमूल कांग्रेस की नेता ममता बनर्जी कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन करने को मरी जा रही है। यह कदम राष्ट्रीय मंच पर भारतीय जनता पार्टी को रोकने या उसके सामना करने के बारे में नहीं है, बल्कि पश्चिम बंगाल में भाजपा के प्रभाव से अपने राजनैतिक आधार को बचाने के बारे में है। अब ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में कांग्रेस पार्टी से समर्थन मांग रही है। हालांकि राज्य की राजनीति में कांग्रेस नील बट्टे सन्नाटा है, अर्थात बड़ी ताकत नहीं है, लेकिन हाल के आंकड़े और घटनाक्रम बताते हैं कि टीएमसी कांग्रेस गठबंधन ममता के लिए क्यों महत्वपूर्ण है। ममता बनर्जी गठबंधन का लक्ष्य बना रही हैं क्योंकि वह मानती हैं कि पश्चिम बंगाल में प्राथमिक विपक्ष होने के नाते भाजपा के राज्य में जीतने की बहुत बड़ी संभावना है। अब आपको सुनने में थोड़ा विचित्र जरूर लग सकता है, इसलिए इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए थोड़ा आंकड़ों में घुसते हैं। पश्चिम बंगाल में 2021 के विधानसभा चुनावों में वोट शेयर और गिनती कुछ इस प्रकार थी। तृणमूल कांग्रेस अर्थात टीएमसी ने दो करोड़ छियासी लाख पचास हजार नौ सौ सत्रह मतों के साथ सैतालीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत वोट शेयर पाया। भाजपा को दो करोड़ सत्ताईस लाख अंठानवे हजार चार सौ ग्यारह वोट मिले और उसका प्रतिशत रहा अड़तीस दशमलव एक। सीपीएम को एक भी सीट नहीं मिली, परंतु अट्ठाईस लाख बीस हजार नौ सौ आठ वोट मिले, जो कि वोट शेयर का चार दशमलव सात दो प्रतिशत था। कांग्रेस पार्टी को सत्रह लाख संतावन हजार एक सौ अड़तालीस वोट मिले, जो कि वोट शेयर का दो दशमलव नौ चार प्रतिशत हिस्सा था। तृणमूल कांग्रेस के अंदरूनी सूत्रों के अनुसार हुगली जिले के फुरफुरा शरीफ मजार के एक प्रसिद्ध मौलवी अब्बास सिद्दीकी के नेतृत्व में पश्चिम बंगाल में इंडियन सेक्युलर फ्रंट का उदय ममता बनर्जी के लिए चिंता का विषय बन चुका है। नवगठित पार्टी मुसलमानों का ध्यान आकर्षित कर रही है। अब्बास सिद्दीकी के भाई नौशाद सिद्दीकी ने मुस्लिम बहुल भांगर निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा सीट पर जीत हासिल की। एक शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन के बाद नौशाद की बयालीस दिनों की जेल की सजा ने कई मुस्लिम मतदाताओं को ममता से निराश किया है, उनका मोह भंग भी किया है। अब पश्चिम बंगाल में राजनीतिक गठबंधन और स्थितियां कुछ इस प्रकार है। तृणमूल कांग्रेस जो है वो स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ती है।
भारतीय जनता पार्टी भी अपने दम पर चुनाव लड़ती है। कांग्रेस पार्टी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी अर्थात सीपीएम का गठबंधन है और इंडियन सेकुलर फ्रंट नई है, इसलिए अभी अकेली ही है। पिछले विधानसभा चुनावों में तृणमूल कांग्रेस ने लगभग 48 प्रतिशत वोट हासिल किए थे, जबकि भाजपा अड़तीस दशमलव एक तीन प्रतिशत के साथ दूसरे स्थान पर थी और वाम और कांग्रेस ने मिलकर साथ साथ सात दशमलव पांच प्रतिशत वोट हासिल किए थे। यदि कांग्रेस, वाम मोर्चा और भारतीय धर्मनिरपेक्ष मोर्चा अर्थात आईएसएफ तृणमूल के खिलाफ एकजुट हो जाते हैं तो यह तृणमूल के मुस्लिम मतदाता आधार को विभाजित कर सकता है। इस विभाजन से किसको फायदा होगा? भाजपा को। विपक्ष में इंडी ब्लॉक बैठक में ममता बनर्जी ने अप्रत्याशित रूप से प्रस्ताव दिया कि गठबंधन में एक प्रमुख व्यक्ति होना चाहिए, या तो संयोजक के रूप में या प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में, और उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को नामित भी कर दिया। इस कदम को कांग्रेस पार्टी के साथ निकटता से जुड़ने के एक रणनीतिक प्रयास के रूप में देखा जा सकता है। ममता इस बात से अवगत है कि कांग्रेस की राज्य इकाई को कमजोर करने में तृणमूल का बहुत बड़ा हाथ रहा है और इसी कारण कांग्रेस उसका सहयोग करने के लिए अनिच्छुक है, इसलिए वह खड़गे का समर्थन हासिल करने के लिए उत्सुक है। कांग्रेस पार्टी वर्तमान में वामपंथियों के साथ गठबंधन में है। हालांकि वामपंथियों और तृणमूल कांग्रेस के बीच काफी दुश्मनी है। यदि कांग्रेस टीएमसी के साथ गठबंधन करने का विकल्प चुनती है तो संभावना है कि वामपंथी इस गठबंधन से अलग हो जाएंगे। ऐसे परिदृश्य में वामपंथी इंडियन सेक्युलर फ्रंट को एक नए सहयोगी के रूप में अपने गुट में लाने पर विचार कर सकते हैं। पश्चिम बंगाल में किसी भी चुनावी परिदृश्य में, चाहे वह भाजपा बनाम टीएमसी बनाम कांग्रेस लेफ्ट बनाम आईएसएफ हो या भाजपा बनाम टीएमसी कांग्रेस बनाम लेफ्ट आईएसएफ गठबंधन हो, यहां तक कि भाजपा बनाम टीएमसी बनाम कांग्रेस लेफ्ट आईएसएफ गठबंधन हो, तो भाजपा जीत सकती है। और इसका कारण बस एक है, मुस्लिम वोटों में संभावित विभाजन। कई दल या दो गठबंधनों के बीच मुस्लिम वोटों का यह विभाजन भाजपा के पक्ष में काम कर सकता है। तो आप समझ ही रहे होंगे कि ममता बनर्जी कांग्रेस जैसी निर्बल पार्टी के साथ समझौता करने के लिए मरी क्यों जा रही है। यही कारण है, सब पॉलिटिक्स है।